Winters चल रही हैं और मार्केट में काफ़ी सारी हरी भरी सब्ज़ियाँ अवेलेबल हैं। तो आज मैं आप सभी के साथ बनाने वाली हूँ meggi की ये खास रेसिपी, जिस बच्चों की फेवरेट meggi तो है ही, साथ में हम इसे देंगे बच्चों के लिए एक हेल्दी वेजिटेबल soup. तो आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर स्वागत है। आज मैं आप सभी के साथ meggi की एक और हेल्दी वर्जन रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक पैन ले लेना है और इसमें हमें लगभग एक छोटा चम्मच बटर डालना है। आप चाहें तो बटर ज़्यादा डाल सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल ताकि बटर जले ना। इसके साथ ही हम इसमें अदरक, लहसुन और थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देंगे। इसे हम थोड़ी देर के लिए हाई फ्लेम पर भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन बड़े चम्मच प्याज। इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का पिंकिश होने तक हम इसे भून लेंगे और फ्लेम को मीडियम कर देंगे। हमारी प्याज भी यहाँ हल्की गुलाबी हो चुकी है। अब हम इसमें हमारे फेवरेट vegetables ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे मशरूम, लाल हरी शिमला मिर्च ऐड की है और साथ ही थोड़े से हरी हरी प्याज और गाजर ऐड की है। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। आप इसमें चाहें तो स्वीट कॉर्न डाल सकते हैं या जो भी vegetables आपके पास अवेलेबल हो या जो भी आपको पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। vegetables को हमें बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, हमें थोड़ा सा क्रंची vegetables चाहिए। तो अब हम यहाँ पर डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच चिली सॉस। आप चाहें तो इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे वेजिटेबल stock. आप चाहें तो हल्का गर्म पानी भी इसमें ऐड कर सकते हैं, बट वेजिटेबल stock का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे टेस्ट मेकर जो हमें meggi के साथ मिलता है। यहाँ पर हम थोड़े से जो टूटे हुए नूडल्स बचे हुए थे पैकेट में, हम उसको ग्राइंड कर लेंगे। बहुत फाइन नहीं करना है। अब हम इसे हमारे soup में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसे मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच डार्क सोया सॉस और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करके हम इसे बॉयल आने तक कुक होने देंगे। सोया सॉस डालने के बाद इसमें जो कलर आया वो बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। जितनी देखने में अच्छी लग रही है उतना ही खाने में भी बहुत टेस्टी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक। इसे मिक्स कर देंगे और बॉयल आने तक कुक होने देंगे। soup बॉयल हो चुका है, इसे हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और एक गहरी सी प्लेट में बॉइल्ड meggi को रखेंगे और इसके चारों तरफ हमारा बनाया हुआ soup डाल देंगे। मुझे यकीन है कि meggi का ये वेजिटेबल soup वर्जन आपको बहुत पसंद आया होगा। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ ही हम इस पर थोड़ी सी हरी प्याज डालेंगे और इसे गार्निश करेंगे। तो ये डिलीशियस soup वाली meggi सर्व करने के लिए रेडी है। इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए और इन्जॉय कीजिए। तो यदि आपने मेरी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और, और अपने फीडबैक कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और अभी तक यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए, इससे आपको नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.